हेलो दोस्तों, Property Gurukul चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमारा चैनल आपको real estate training और real estate में एक्सपर्ट एडवाइस देने का काम करता है। और मैं हूं Rajwant Singh Mohali, real estate mentor, real estate coach, books का author and motivational speaker. आज का जो टॉपिक है, मैंने बनाया Flat Vs Plot। बार बार लोगों के फ़ोन आते हैं, बार बार लोगों के क्वेरी होती है, वीडियोस के कमेंट होते हैं कि हमने फ्लैट लेना है, आप क्या करें क्या ना करें। मैं पहले भी इसके ऊपर एक वीडियो दे चुका हूं कि भाई आपने फ्लैट लेना है तो उसकी वजह अलग होनी चाहिए। यदि आपने इन्वेस्टमेंट करनी है तो उसकी वजह अलग होनी चाहिए। आपको इन्वेस्टमेंट करनी है, फिर मैं फ्लैट के लिए आपको रिकमेंड नहीं करता, खास करके हमारे जैसे जैसे शहरों में। हाँ, कई बार लोगों ने लिखा है कि सर कलकत्ता में बहुत रेट बढ़े हैं फ्लैटों के, बॉम्बे में बढ़े हैं, हो सकता है कहीं बढ़ गए हों, ज़रूर बढ़ गए होंगे। लेकिन यदि आपको इन्वेस्टमेंट करनी है, प्योरली इन्वेस्टमेंट करनी है, तो मैं ये चाहूँगा कि आप इंडिपेंडेंट प्लॉट में ही इन्वेस्ट करें। Plot versus flat. Flat में रहने के लिए ठीक है, किसी का रहने का पर्पज़ हो सकता है कि वो आदमी सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से रहे, उसकी फैमिली बाहर होती है, कई बार पीछे से फैमिली मतलब अकेली रहना होता है तो बंदा कहीं एनआरआई होता है या ऐसी जगह पे होता है कि वो बंदा कहीं बाहर नौकरी कर रहा है दूसरे स्टेशन पे, और उसकी फैमिली जो बच्चों की पढ़ाई को लेके या माँ बाप की हेल्थ को इशू को लेके वहाँ पर रहना चाहती है, तो वो सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से तो आप ये कर सकते हो, फ्लैट परचेज कर सकते हो। लेकिन फिर भी मैं ये कहूँगा, यदि आपने इन्वेस्टमेंट करनी है तो इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको फ्लैट को अवॉइड करना है या उसकी प्रॉपर तरीके से स्टडी कर लेनी है। उसका कारण ये है कि हमारे चंडीगढ़ के आसपास जिन लोगों ने आज से 10 साल पहले फ्लैट खरीदे थे उनके रेट डाउन हुए हैं, पूरे के पूरे पैसे भी नहीं मिले, उनको कम मिले हैं। हाँ, कुछ सोसाइटीज़ ऐसी हैं जहां पर रेट इंक्रीज भी हुए हैं, जैसे होमलैंड है, कोई और एक दो सोसाइटी हो सकती है जहां पर रेट इंक्रीज हुए। इंक्रीज कैसे हुए हैं? क्योंकि पोस्ट कोरोना जो मार्केट है, real estate की मार्केट है, वो वैसे ही बहुत ऊपर चली गई। मोहाली चंडीगढ़ की जो प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी के रेट है। अदरवाइज जो मैं बाहर सबर्ब में कहीं काम कर रहे हैं हम, वहाँ पर रेटों में कोई फर्क नहीं पड़ा। तो जो लोग बाहर से आते हैं, मतलब पंजाब के दूसरे हिस्सों में से आते हैं, वो भी कहते हैं कि हमारे शहर में कोई फ़र्क नहीं पड़ा। लेकिन मोहाली चंडीगढ़ एक ऐसा मतलब स्टेशन है, मोहाली चंडीगढ़ पंचकुला, जिसको ट्राई सिटी बोलते हैं, इसमें कोरोना के बाद भी रेट बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुए हैं।
लेकिन इंक्रीज होने का मतलब ये नहीं कि ये रेट तो अप्रिशिएट हो गए, ये लगातार हो रही हैं। इसका यदि हमने पहले 10 साल का डाटा निकालें, 10 साल का ब्यौरा निकालें, तो 10 साल में प्रॉपर्टी के रेट भी ऊपर नहीं गए, प्लॉटों के रेट भी ऊपर नहीं गए, प्लॉटों के रेट बल्कि नीचे गए। तो जब प्लॉटों के रेट, रेट नीचे जाते हैं तो फ्लैट का तो मतलब ही नहीं कोई, क्योंकि रेट बढ़ने का मतलब ही नहीं कोई, क्योंकि फ्लैट फ्लैट ही होता है और इंडिपेंडेंट प्लॉट इंडिपेंडेंट होता है। फ्लैट में मैं सबसे जो नेगेटिव बात समझता हूँ, कोई भी बिल्डिंग बनती है, आपकी अठारहवीं मंजिल है, सपोज ये बिल्डिंग की जो लाइफ है साठ साल है, सत्तर साल है, साठ सत्तर साल के बाद इसको कैसे मैनेज किया जाएगा? सबसे ज़रूरी बात है कि साठ सत्तर साल के बाद बिल्डिंग कल को कुछ कोई प्रॉब्लम आ जाती है, बिल्डिंग में कोई दरार आ जाती है, कुछ बिल्डिंग मतलब डेमोलिश हो जाती है या कुछ और प्रॉब्लम आ सकती है, तो जो अठारहवीं मंजिल वाला है वो अपना प्लॉट कहाँ ढूंढेगा? Punjabi में एक कहावत है, जसविंदर भल्ला जो बहुत ही बढ़िया कॉमेडियन है, भी चंडीगढ़ ढह जू तो पिंडा वर्गा रह जू, मतलब यदि चंडीगढ़ टूट जाएगा तो गाँव जैसा तो फिर भी रह जाएगा, यदि गाँव ही ढह गया तो किस जैसा रहेगा? तो सिंपल ये है, मैं रिकमेंड इसीलिए करता हूं कि आपने यदि एंड यूजर हो तो फ्लैट के बारे में सोच सकते हो, लेना नहीं, मैं लेने के लिए नहीं कह रहा, ये ये मत कहना कि मैं लेने के लिए रिकमेंड कर रहा हूं, लेने के लिए नहीं कह रहा, आप सोचना है तो सोच सकते हो, लेकिन यदि आप प्योरली इन्वेस्टर हो तो बिल्कुल भी फ्लैट लेने के बारे में नहीं सोचना। आपके पास और मतलब अपॉर्चुनिटीज होंगी और बहुत ऑप्शंस होंगी जहां पर आप इन्वेस्ट कर सकते हो। चंडीगढ़ के आसपास खरड़ हुआ, जीरकपुर हुआ, पंचकुला हुआ, यहाँ पर जो फ्लैट्स ने नुकसान ही किया है और फ़ायदा बहुत ही कम किया है। जो 15-15 साल पुराने फ्लैट बने हुए हैं उनके रेट पोस्ट कोरोना, कोरोना के बाद भी रेट नहीं इंक्रीज नहीं हुए, उनके रेट अप्रिशिएट ही नहीं हुए। तो हमने यदि हमने investment of point of view investment point of view से लेना है तो हमें इंडिपेंडेंट प्लॉट के लिए जाना है। सपोज आपने, आपके पास पैसा है, आप अपने लिए घर लेना चाहते हो, पैसा कम है, तो मैं ये रिकमेंड करता हूं कि आप डेढ़ सौ गज का, दो सौ गज का, जो भी आपकी कैपेसिटी है, प्लॉट ले लो। मोहाली चंडीगढ़ की मैं बात कर रहा हूं। यदि आप उसको बना के फ्लोर वाइज बेच दोगे तो भी आपको एक फ्लोर जो बच जाएगी बहुत ही कम रेट में बच सकती है। यदि आप तीन मंजिल बना के दो मंजिल ऊपर बेच सकते हो, जितनी भी मतलब हो जाए दो मंजिल बेच दो, फ्लैट का फ्लैट का रह गया आपको, लेकिन तीन बंदों की एडजस्टमेंट हो सकती है। जहां अठतीस मंजिल हैं, चालीस मंजिल हैं, पच्चीस मंजिल हैं, तो उसमें बहुत मुश्किल हो जाता है। दूसरे बिल्डर भाइयों के लिए मेरी इसमें एडवाइस ये है कि वैसे ही फ्लैट बना के मत बैठ जाया करो।
फ्लैट बनाने के लिए आप यहाँ पर लैंड का रेट पच्चीस हज़ार रुपये गज से कम हो, वहाँ पर फ्लैट बेचने मुश्किल हो जाते हैं। हमारे बनूड़ में फ्लैट बिल्कुल ख़त्म हो गए, फ्लैट बनाए थे, किसी कंपनी ने बनाए थे, और सरहंद में तीन हज़ार रुपये गज की ज़मीन में फ्लैट बना दिए और आज तक वहीं का वहीं प्रोजेक्ट फंसा हुआ है, सतारह साल हो गए उसको। और जिस आदमी ने बनाए थे, जिस जेंटलमैन ने बनाए थे मिस्टर सिंघी, वो पता नहीं बेचारा कहाँ आगे पीछे हुआ हुआ है, मतलब यहाँ मार्केट में नहीं है, मार्केट से भी निकल गया मार्केट से। तो यदि आप बनाना भी चाहते हो तो आपने लैंड कॉस्ट जरूर देखनी है। जहाँ लोग इंडिपेंडेंट प्लॉट अफोर्ड नहीं कर सकते, इंडिपेंडेंट घर अफोर्ड नहीं कर सकते, वहाँ पर फ्लैट बिक सकते हैं। जैसे आप दिल्ली बॉम्बे की बात करते हो, उससे वो देते हो, सलाह देते हो, तो वो इसीलिए कि वहाँ पर जो ज़मीनों का रेट है वो एक लाख रुपए गज है, इससे भी ज़्यादा ज़्यादा का रेट है, तो वहाँ पर फ्लैट चल सकते हैं। यदि आप कम रेट वाली प्रॉपर्टी में कहो, वहाँ पर फ्लैट बना के लोग चले जाएंगे, नहीं जाएंगे। जहाँ ज़मीन सस्ती है लोग इंडिपेंडेंट घर में रहना ही पसंद करेंगे। सो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी, क्योंकि ये वीडियो आपकी कन्फ्यूज़न दूर करती है। यदि ये वीडियो पसंद आए इसको लाइक कर देना, share कर देना, अपने दोस्तों के साथ चर्चा करना इसकी। और कोई आपका सवाल हो कमेंट बॉक्स में, वीडियो अच्छी लगे तो इसके ऊपर आप कमेंट में हमें अप्रिशिएट भी कर सकते हो। और चैनल अभी तक Subscribe नहीं किया, चैनल Subscribe करके घंटी वाला बटन जरूर दबा दो ताकि इस तरीके की इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। बहुत जल्द मिलूंगा आपको। आप सीखते रहें, पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। पढ़ेंगे हम तभी तो बढ़ेंगे हम। आपका दोस्त, आपका host Rajwant Singh Mohali. Thank you very much. मिलता हूं जल्दी नए टॉपिक के साथ।